नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 8 मार्च 2023, शुभ विक्रम संवत दो संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास सावान 15, अयन उत्तरायण ऋतु वसंत, मास चैत्र, पक्ष कृष्ण।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि प्रतिपदा नंदा संज्ञक तिथि साय सात तैतालीस तक, तदुपरांत द्वितीया भद्रा संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा में विवाह आदि मांगलिक कार्य, यात्रा, प्रतिष्ठा, वास्तुकर्म तथा मुंडन आदि संस्कार संबंधी कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी ध्रुव व ऊर्ध्व संज्ञक नक्षत्र अंतरात्रि चार बीस तक, तदंतर हस्त क्षिप्र व त्रिंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में विवाह, यज्ञोपवीत, स्थिरता, अलंकार, गृहारंभ और प्रवेश संबंधी कार्य शुभ होते हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की। साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग शूल नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि नौ अठारह तक, तदंतर गंड नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। गंड नामक योग की प्रथम छह घटी शुभ कार्यों में त्याज्य हैं। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग अंतरात चार बीस से अगले दिन सूर्योदय तक है। करण बालव नामकरण प्रातः छह छप्पन तक, तदंतर कौलव व तैतिल आदि करण है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज धुलंडी पूर्वी उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल व असम आदि भारत के पूर्वी राज्यों में डोलोत्सव, बसंतोत्सव प्रारंभ, मेला बादशाह और फूलडोल ब्यावर अजमेर, होला मेला श्री आनंदपुर साहिब पंजाब, विश्व महिला दिवस, शब ए बारात आदि व्रतोत्सव हैं।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा प्रातः आठ तिरपन तक सिंह राशि में, तदंतर कन्या राशि में रहेगा। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज प्रातः आठ तिरपन तक पूर्व दिशा की व इसके बाद दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यम मान से दोपहर बारह बजे से दोपहर बाद डेढ़ बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त आज गृहारंभ, देव प्रतिष्ठा, विपणी व्यापारारंभ, द्विरागमन, नामकरण, अन्नप्राशन तथा विवाह अति आवश्यकता में भुजंगपात दोष उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में तथा विवाह का हस्त नक्षत्र में शुद्ध मुहूर्त है।
श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः नौ तैतालीस तक लाभ व अमृत पूर्वाह्न ग्यारह दस से दोपहर बारह अड़तीस तक शुभ तथा अपराह्न तीन बत्तीस से सूर्यास्त तक चर व लाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है। बुधवार को अभिजित नामक मुहूर्त शुभ कार्यों में वर्जित माना गया है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम टे, टो, प, पी, पु आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। प्रातः आठ तिरपन तक जन्मे जातकों की जन्म राशि सिंह तथा इसके बाद जन्मे जातकों की कन्या राशि है। सिंह राशि के स्वामी भगवान सूर्यदेव और कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक धनवान, विलासप्रिय, अपने पुरुषार्थ से धन कमाने वाले, कुशाग्र बुद्धि और बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी होते हैं। सिंह राशि वाले जातकों को अपनी आवश्यकता अनुसार परिश्रम से धन लाभ होगा। अध्यक्षता के कारण तनाव रहेगा। क्रोध पर नियंत्रण रखना हितकर है।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।